दियर फ्रेंड्स स्वागध है आपका हमारे YouTube चैनल डियर अस्टेडी पांट्स पे जैसे के डियर अस्टेडी पांट्स पे आप लोगों को पहले से मैठ ओर इजनी की सेशन्स मिलते आ रहे हैं और आगे मिलते रहेंगे आज से मैं सागर सर् आप लोगों के लिए GS का special session लिखे आया हूँ जिसमें मैं railway, SSC और इंडिया में हो रहे हैं most one day examinations के सारे important questions को discuss करने वाला हूँ जो GS और current affairs दोनों के mix दोंगे ठीक है तो हमारे videos को और हमारे content को देखने के लिए हमारे channel DR study points को subscribe करना ना भूले और subscribe के बगल में एक bell icon होगा उसे जरूर से जरूर प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई ना वीडियो अप्लोड करूँ तो आपके पास notification पहुच जाए ज्यादा समय ना लेते हुए हम लोग अपने पहले question प्याते हैं और हमारा पहला question है मद्य पर्देस में कौन सी गुफाएं प्रागैती हासिक गुफा चित्रों और भित्ती चित्रों का सबसे अच्छा हुदारन है तो हमारा answer हो जाएगा भीम बेट का इसी question को अलग धंक से पूछा जा सकता है कि भीम बेट का भारत के किस राज्य में है तो उस समय हमारा answer हो जाएगा मद्य पर्देस इसके साथ साथ हमें आगे बताते चलो आपको कि अजंता, एलोरा, एलिफेंटा ये तीनों गुफाएं जो है वो महराष्ट्र में है कहा है? महराष्ट्र में और महराष्ट्र में और एलिफेंटा जो है वो यूनेस को द्वारा ठीक है? इसको ध्यान में रखना आप लोगो के विए लिफेंटा गुफाओ को यूनेस को द्वारा विश्व पूरा तत्वस्थल में सामिल कर लिया गया है हमारा अगला कोश्चन है संक्रामक रोग और बहरी हमलावारों के विरुद सरीर की रच्छा कौन करता है ठीक है? तो इसका अंसर हो जाएगा लिकोसाइट्स लिकोसाइट्स को WBC के नाम से भी जानते हैं और जैसा आप लोगों को पता होगा WBC का फुल फार्म होता है वाइट ब्लड सेल आप हिंदी जानना चाहते हो तो वाइट ब्लड सेल का हिंदी होता है स्वेत रख्त कोसिकाए ठीक है? इनका जीवन काल लगभग 13 से 20 दिनों का होता है सिर्फ और सिर्फ 13 से 20 दिनों का चलिए एक और चीज़ बताता चलूँ है आप लोगों को लाल रख्त कोसिकाओं के बारे में लाल रख्त कोसिकाओं का जो जीवन काल होता है वो लगभग 100 से 120 दिन का होता है ठीक है और यही जब आप सीश्वों की बात करते हो मतलब छोटे बच्चे की बात करते हो तो उनका जो जीवनकाल होता है वो लगभग अस्ती से नब्य दिनों का होता है ठीक है चलिए हम अगले प्रस्ण के और तो हमारे प्रस्ण में यह कह रहा है निम्लिखित में से कौन सा जन्तु कोशिकाओं में मौझूद नहीं होता है तो कोशिका भित्ती जन्तु कोशिकाओं मौझूद नहीं होता है यह सिर्फ robot John Baert भुशित कstag помधा के महा निदेशा की रूप में निक्ट किया गया है। गुपता को पंजाब पुलीस के महा निदेशा की रूप में निक्ट कर लिए गया गया है। ये सूरेश अरोला जी का अस्थान लेंगे, ठीक है, हमारा next question है, भारत ने अपने किस पडोसी देश के साथ, पंचसील समझाओते पर हस्ताचर किये थे, तो भारत में चीन के साथ, पंचसील समझाओते पर हस्ताचर किये थे, जो 1944 में हुआ था, इसमें total 5 सहमत्यों पर हस्त सब्सक्राइब लौस एंजलीस से में आईुद है किसे बनाया गया है तौ सबसे पहले लोग यह जान लोग दबलू सीयों कि अस्थापना जो है वह 26 जनवरी 1952 में वहा था ठीक है इसमें टोटल छे के प्रांस हैं और प्रसांट शिद्र का जो उपाध्यज बनाए गया है वो हमारे प्यारे देश भारत को बनाए गया है ठीक है नेक प्रोशन के बढ़ते हैं किस टेनिस खिलाडी ने चिन्नई अगली किस से संबंदित है पनाम पेपर वो काला धन से संबंदित है और इस में सबसे से मोस्ट इंपॉर्टि आप लोग के ध्यान में रखना है कि इसमें अबाउट 1.5 मिलियन का डाटा लीख हुआ था ठीक है निमनलिखित में से कौन सा कौन मौलिक अधिकारों का संदक्षक है तो सबसे पहले तो यह जान लेकि हमारे कुल छे मौलिक अधिकार है ठीक है और ज वो कानून अधिकार के अंतरगात आता है और मौलिक अधिकारों का संदक्षक जो है वह हमारा नयायत अंत्र है नयायत अंत्र करने का मतलब हो रहा है सुप्रीम कोट अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो आप सुप्रीम कोट अप्रोच कर सकते हो हमारा कुलंबिया विसुविद्याले से तो हमारा option number C correct है और यह कुलंबिया विसुविद्याले कहां है तो यह नियॉयोर्क में है ठीक है हमारा अगला question जो है निमने लिखी तिमें से किसे महात्मा गांधी का राजनीती गुरू माना आता है गोपाल कृष्ण गोखले option number B मतलब ग 355 थे ठीक है और अब भी हमारे मुल्समिधान में 448 यह साथ आप एक व्याद वाता और जान लो कि पहले जो भाग की संक्या थी वह 22 भागी थे लेकिन अब हमारे सम्मिधान में कुल 25 भाग है ठीक है हमारा next question है किंद्र सरकार निमनलिखीत में से कौन सा सुल्क लेती है औ और एकत्र करती है तो इसका अंसर हो जाएगा option number D यह सभी संपति सूल्क सीमा सूल्क निगम कर यह तीनों कर केंद्र सरकार द्वारा एकत्र की जाती है हमारा next question है घरम पानी भाग कहां इस्तित है तो इसका अंसर हो जाएगा आसाम के कार्भी आंग लोंग में गरम पानी अब भ्यारा निश्तित है इसका एरिया जो है वो अप्रोक 6.05 वर्ग किलो मीटर है ठीक है हमारा next question कौन सी भारती निर्दसायली सबसे पुरानी है तब यहां पूछा जा रहा है आपसे कि भारती निर्दसायली जो कि सबसे पुरानी है वो हमारा भरत नाट्यम जो कि तमी पर्देश का लोक नोड़ती है और कथाकली जो है वो हमारा केरला का लोक नोड़ती है ठीक है हम अगली कुछन को बढ़ते हैं जो कि है DNA double hellix का वर्णन किस ने किया है तो DNA double helix का वर्णन जेम्स वाट्सन और फ्रांसिक क्रिक दोनों ने मिलकर किया था यह 1903 में किया गया था ठीक है हमारा नेक्स्ट कुश्चन है निवर्क टाइम्स टेरावल सो 2019 में किस देश ने बेश्ट इन सो के लिए उत्क्रिष्ट्रा का प्रस्काश जीता है तो यह भारत ने जीता है ठीक है और यह 24 से स्वरी से सताइस जनबरी के बीच आयुजुद किया गया है हमारा अगला कुश्चन है गुजरात में पहली बार जजिया कर किस ने लागु किया था तो गुजरात में सबसे पहले जजिया कर लागु करने वाला अहमद सा पर्थम है जिसे अहमद खान के नाम से भी जाना जाता है ठीक है और इसने 11-1442 तक मतलब अपने मृत्यू तक सासन किया था ठीक है यह आपको याद रखना है हमारा अगला कुश्चन है भारत में प्रकासित होने वाला पहला साथ है गजट जो की 1780 में कलकत्ता में प्रकासित किया गया था यह एक अंग्रेजी समचार पत्र था ठीक है जिसे प्रकासित करने का सरेज आता है जेम्स हिक को ठीक है तो कि उमिद करते हैं हमारे यह सेशन आप लोगों को पसंद आया होगा और हमारे ऐसे ही और में युद цвет के लिए इस चैनल को लाईक करें सब्सक्राइब करें और अपने जितने भी ग्रूपसे उसमें जरुर से जरूर से जरूर करें ताकि इसी से हम लोग को motivation मिलता है जिसे हम लोग आप लिए के रोज इसे ही और भी बड़े बड़े लंबे वीडियो और important questions के नए नए वीडियो लाएंगे और daily basis पर लाएंगे और इस चैनल को subscribe करना ना भूले बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि जब भी कोई निव वीडियो जाए तो आपको जल्दी से जल्द notification मिल जाए धन्यवाद